चलिए आज हम आप सबको बताएँगे क्या भाई, स्थिर अनुपात का नियम हो गया था, हो गया था, हो गया था। हेडिंग डालिए डाल्टन का परमाणु सिद्धांत। क्या हेडिंग? डाल्टन का परमाणु सिद्धांत। डाल्टन के विषय में आप विधिवत जानकारी और आगे लेंगे, क्या क्या उन्होंने खोजा, क्या क्या जानकारियां दिया उन्होंने, आप जानेंगे बाद में। लेकिन इस समय डाल्टन का परमाणु सिद्धांत, सर्वप्रथम डाल्टन ने, डाल्टन ने सर्वप्रथम डाल्टन ने 1803 में, सर्वप्रथम डाल्टन ने सन 1803 में परमाणु सिद्धांत का परमाणु सिद्धांत प्रस्तुत किया, परमाणु सिद्धांत प्रस्तुत किया। सर्वप्रथम डाल्टन ने सन 1803 में परमाणु सिद्धांत प्रस्तुत किया। परमाणु सिद्धांत देने वाले कौन वैज्ञानिक थे? डाल्टन। किस सन में? 1803 में। यानी कि परमाणु सिद्धांत देने वाले महान वैज्ञानिक डाल्टन सन 1803 में दिए ना भाई। अब हेडिंग डालिए, आपका हेडिंग है डाल्टन के परमाणु सिद्धांत की प्रमुख परिकल्पनाएं। डाल्टन के परमाणु भाई सिद्धांत की, डाल्टन के कल्पनाएं, कहने का मतलब डाल्टन के परमाणु सिद्धांत की प्रमुख परिकल्पनाएं, माने क्या परिकल्पना किया, क्या उन्होंने सोचा समझा और बताया हमको, वही चीज इसमें हम बताएंगे आपको। डाल्टन के प्रमुख भाई प्रमुख सिद्धांत की परिकल्पनाएं। डाल्टन ने क्या खोजा था? परमाणु सिद्धांत दिया था। परमाणु कैसा है कैसा नहीं उसके विषय में बताया था। किसने? डाल्टन ने। किस सन में? 1803 में। और कुछ विचार बताए हैं, उसी विचार को आप जानेंगे। डाल्टन के प्रमुख, डाल्टन के परमाणु सिद्धांत की प्रमुख परिकल्पनाएं, माने परमाणु सिद्धांत की प्रमुख परिकल्पना, प्रमुख उस पर क्या विचार बताए, वही विचार हम आप सबके सामने प्रस्तुत करेंगे। पॉइंट नंबर लिख लीजिए, डाल्टन के परमाणु सिद्धांत की प्रमुख परिकल्पनाएं निम्नवत हैं। डाल्टन के परमाणु सिद्धांत की प्रमुख परिकल्पनाएं निम्नवत हैं।
प्रमुख परिकल्पना भाई दिया गया है, क्या दिया गया है? डाल्टन के प्रमुख भाई, डाल्टन के परमाणु सिद्धांत की प्रमुख परिकल्पनाएँ निम्नलिखित हैं। देखिए, आपने जाना अभी तक परमाणु सिद्धांत किसने दिया? डाल्टन ने। परमाणु सिद्धांत किस वैज्ञानिक ने दिया? डाल्टन ने। किस सन में? 1803 में। इनकी क्या परिकल्पना, क्या विचार थी, अब वह आप जानेंगे। फर्स्ट पॉइंट, यानी कि कुछ बातें बताया है इन्होंने पहले पॉइंट में। लिखिए, फर्स्ट पॉइंट में प्रत्येक तत्व, कौन कह रहे हैं ये? डाल्टन। प्रत्येक तत्व अनेक सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है जिन्हें परमाणु कहते हैं। प्रत्येक तत्व अनेक सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है जिन्हें परमाणु कहते हैं। परमाणु का परिभाषा डाल्टन दिए थे। क्या दिए थे? प्रत्येक तत्व, प्रत्येक तत्व अनेक सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है। अनेक का मतलब मजे का, अनेक सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है जिन्हें परमाणु कहते हैं। जो सूक्ष्म कण है उसी का क्या नाम है? परमाणु। किसने बोला था? डाल्टन ने। प्रत्येक तत्व अनेक सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है जिसे हम परमाणु कहते हैं। जैसे भाई देखिए इधर, जैसे कोई तत्व हो गया, यह तत्व है, मान लीजिए भाई सोडियम तत्व हो गया, सोडियम तत्व, या देखिए तत्व हो गया इतना बड़ा है, यह परमाणु, देखा जो हम बिंदु टाइप दे रहे हैं, यह परमाणु हो गया, यह परमाणु, इसी परमाणु की परिभाषा डाल्टन बता रहे हैं। क्या बताया? प्रत्येक तत्व, प्रत्येक तत्व, प्रत्येक तत्व अनेक सूक्ष्म कणों से, अनेक सूक्ष्म कण क्या है? यही सब अनेक सूक्ष्म कणों से मिलकर बने होते हैं जिसे हम परमाणु कहते हैं। जैसे बेसन वाला लड्डू, मगदर का लड्डू खाए हो बे, लड्डू एक तत्व मान ले, जितना लड्डू के बेसन है वो का है परमाणु। वो जौन भाई परमाणु भाई, उसी को परमाणु कहा। जौन कण छोटे छोटे थे उसी का क्या नाम रखा? परमाणु। अब पॉइंट नंबर टू में परमाणु की परिभाषा उन्होंने क्या बताया आपने जाना, क्या बताया आपने जाना। दूसरा पॉइंट में नोट कीजिए, परमाणु तत्व का वह सूक्ष्मतम कण है जिसे पुनः विभाजित नहीं किया जा सकता। ये कौन बोल रहे हैं? डाल्टन। परमाणु तत्व का वह सूक्ष्मतम कण है जिसे विभाजित नहीं किया जा सकता।
परमाणु तत्व का वह सूक्ष्मतम कण है जिसे विभाजित नहीं किया जा सकता। लेकिन यही कथन इनका गलत हो गया था, यही कथन इनका गलत हो गया था। तमाम वैज्ञानिकों ने कहा कि भाई आप गलत बोल रहे हैं। डाल्टन ने क्या कहा कि प्रत्येक परमाणु को भाई प्रत्येक तत्व का जो सूक्ष्मतम कण है उसे विभाजित नहीं किया जा सकता है। जो सूक्ष्मतम कण का नाम क्या था? परमाणु, यानी कि परमाणु को विभाजित नहीं किया जा सकता है। परमाणु तत्व का सूक्ष्मतम कण है जिसे विभाजित नहीं किया जा सकता। डाल्टन बोले, हल्ला मचा दिए, पूरे देश में हल्ला मचा दिए। खोजा भाई हल्ला मच जाता है अपने आप। अगर को भाई कोई चीज नया चीज का निर्माण कर देता है तो भाई अगर साइकिल को आप हवाई जहाज बनाकर ऐसे उड़ाइए कुछ जुगाड़ से, लोग देखेंगे क्या जुगाड़ है भाई, हल्ला मच जाएगा। ऐसे डाल्टन ने खोजा तो हल्ला मच गया। डाल्टन का कहना था कि परमाणु भाई यानी कि परमाणु, परमाणु वह भाई परमाणु यानी कि, कि भाई परमाणु को पुनः हम नहीं काट सकते हैं, नहीं विभाजित किया जा सकता है। परमाणु तत्व का वह, वह सूक्ष्मतम कण है। तत्व इधर देखा, तत्व हमने सोडियम लिया और परमाणु का मतलब जो बिंदु टाइप दिए है, यानी कि तत्व का सूक्ष्मतम कण, परमाणु तत्व का वह सूक्ष्मतम कण है जिसे पुनः विभाजित नहीं किया जा सकता। बाद में इन्हीं का कथन गलत हुआ, परमाणु को काटा गया है, वह बाद में जानेंगे आप, लेकिन अभी तलक दो विचारों को आपने जाना। भाई डाल्टन का, डाल्टन का भाई डाल्टन के परमाणु सिद्धांत की प्रमुख परिकल्पनाएं पर दो पॉइंट हमने आपको बताया। फर्स्ट पॉइंट में हमने आपको बताया प्रत्येक तत्व अनेक सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है। प्रत्येक तत्व अनेक सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है जिसे हम परमाणु कहते हैं। प्रत्येक तत्व अनेक सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है, वही अनेक सूक्ष्म कण क्या कहलाता है? परमाणु। और दूसरा पॉइंट हम लिखवाए हैं, दूसरा पॉइंट आप नोट किए हैं, परमाणु वह सूक्ष्मतम कण है जिसे पुनः विभाजित नहीं किया जा सकता। अब पॉइंट नंबर थर्ड है आपका, पॉइंट नंबर थर्ड, एक ही तत्व के परमाणु, एक ही तत्व के परमाणु एक ही तत्व के परमाणु, एक ही तत्व के परमाणु, या तत्व सोडियम है, इसके कई परमाणु है, मजे के। कहा गया एक ही तत्व के परमाणु। कितना बढ़िया बात बताई है, एक ही तत्व के परमाणु। जैसे सोडियम तत्व है, इसमें देखते हैं एक तत्व का जो बिंदु टाइप दिए परमाणु है, एक ही तत्व के परमाणु, एक ही तत्व के परमाणु द्रव्यमान और अन्य सभी गुणों में समान होते हैं। द्रव्यमान और अन्य सभी गुणों में समान होते हैं। एक ही तत्व के परमाणु द्रव्यमान और अन्य सभी गुणों में समान होते हैं। एक ही तत्व के परमाणु, एक तत्व में बहुत ढेर सारे परमाणु हैं, एक ही तत्व के परमाणु द्रव्यमान और अन्य सभी गुणों में समान होते हैं। जैसे धैला तत्व एक बाप है, तत्व एक बाप है, जौन परमाणु है इनकर गदेला है, लड़का लड़की हैं, उन कहा गा बाटे सबका द्रव्यमान उतना बा और गुण है बाटे सबके। के बोला रहा? डाल्टन बोला रहे हैं। कहन कि जितना एक परमाणु का द्रव्यमान बा उतना सब परमाणु का द्रव्यमान बा। परमाणु मजे के बा इनके अंदर, जितना एक परमाणु का द्रव्यमान उतना सब परमाणु का द्रव्यमान, जितना एक परमाणु जितना खाए उतना सब परमाणु खाए। काहे के मतलब इक्वालिटी, जैसन एक परमाणु करे वैसन सब परमाणु करे, यानी कि गुण समान होते हैं। गुण का मतलब क्वालिटी, क्वालिटी का मतलब लक्षण, क्वालिटी का मतलब लक्षण, लक्षण का मतलब विशेषता, विशेषता का मतलब उनका का खास खास बात बाटे, जितना एक परमाणु करही उतना सब परमाणु करही। किसी को परेशानी? तीन बात हम आपको नोट कराएं, यानी कि डाल्टन के परमाणु सिद्धांत की प्रमुख पर, पर भाई परिकल्पनाओं के विषय में तीन बात हमने आपको नोट किए, नोट किए आप सब, और निश्चित रूप से बस इसमें आज इतना ही। और आगे का भाई, आगे का पार्ट आप अगले भाग में जरूर आप देखेंगे। बस इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप नए हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों में शेयर करना न भूलिए। धन्यवाद दोस्तों।